विल्कम टू ग्यान बेंदू अधि जो घ्राफ गीवें है वो पी ऐफ गी वाइबिवा जो कि पीओ एकस्ट है 6 part में एक ही question इस chapter में इस exercise में given है और मैं आपको जो मैं already जिसमें explain की हूँ polynomial को लेकर उस chapter में मैं बता चुकि हूँ कि हम number of zeros किसी भी graph से कैसे find out करते हूँ तो जितने y equal to p of x it means x axis जो हमारा x axis है यह क्या है y axis और यह क्या x axis इसे हम quadrant 1 यह quadrant 2, 3 and 4 इस तरीका से quadrant कहते हैं और इसे समझने के लिए जितने time हमें number of zero निकाली कि जितने time के x axis को जो भी draw किया हुआ है वो straight line हो या curve line हो जितने time वो touch करते हैं उतने zeros उस polynomial की हो तो यहाँ पे देखते हैं कि जो को first part में है कि यहाँ पे यह जो line है वो x axis को touch नहीं कर रहा है it means zero of polynomial नहीं है तो अंसर क्या लिखेंगे हम no polynomial no zero of no zeros सिर्फितना लिखने से काम चलता है no zeros and second part में क्या देख रहे हैं कि यह x axis को one time cut कर रहा है okay इसके answers में क्या हो जाएंगे one zeros similarly third part में देख रहे हैं कि one time two time and three time यह three time touch कर रहा है then answer is three zeros fourth part में देख रहे हैं यह two times यहां पर कुछ मुझे गडबड लग रहा है question मैं सायद कुछ wrong note कर दी है इसके according question के according यहां चल खीक है यह क्या है a one and two sorry मैं मुझे लगा कि यह यहां से लिया हुआ है कर रहा है but मैं question check की same यहां यहां देख रहे हैं यहां देख रहे हैं यह two times यानि answer क्या हो जाएंगे यह x axis को कितने times cut कर रहे है two times then two zeros बहुत ही असान question one two three four answer is four zeros and one two and three answer is वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like and share जरूर करें and इस चैनल को subscribe करना ना भोलें तेैंगे छिटेश टूर चीजियो पोल्दा तेैंगे रह्छा सक्यी में